जब बात आती है कटाई और गहाई की, उसमें क्या सावधानी हमें रखनी चाहिए, किस तरीके की विधियों को अपनाना चाहिए कि हमारी जो उत्पादन है उसकी गुणवत्ता पर असर ना आए?
फसल के पकने के बाद में जो कटाई है वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कटाई में अगर बी लाइन का सिट्टा या उसके दाने कहीं ए में मिल रहे हैं तो वो ए को की गुणवत्ता खराब करेंगे, और अगर आर लाइन का बीज ए में मिल रहा है तो भी उसकी हाइब्रिड की संकर बीज की गुणवत्ता खराब करेंगे। तो इसमें विशेष रूप से अपन को ये ध्यान रखना है सीड प्रोडक्शन प्रोग्राम में, चाहे वो आधार बीज है चाहे आपका संकर बीज उत्पादन कार्यक्रम है, कि बी लाइन को या आर लाइन को, जिसका कि परागण परागण काम में लिया जाता है ए लाइन के लिए, उसको सबसे पहले उसकी कटाई करके खेत से बाहर निकाल दें, और जो ए लाइन बचती है उस ए लाइन की कटाई फिर एक साथ करके और उसकी घाई अलग से करें। घाई में इनको अलग से ही ए लाइन की घाई करके और उसका मॉइस्चर जो लेवल है, नमी जो प्रतिशत है, ऑप्टिमम आ जाए तब तक उसको खेत में रखते हुए उसके बाद में उसकी पैकिंग और ग्रेडिंग करनी है। ये विशेष रूप से बीज उत्पादन कार्यक्रम में अपन को ध्यान रखना है। ए लाइन जो मैंने बताया कि ए लाइन की जो कटाई करेंगे अपन, उस कटाई के साथ में ही उसको थ्रेसिंग फ्लोर जो है जहाँ पे अपन को घाई करनी है वो विशेष रूप से साफ किया हुआ होना चाहिए और उसी पे अपन को इसको एक जगह ले जाके रखना चाहिए। और इसमें किसी तरीके का बी लाइन का, आर लाइन का सिट्टा या और किसी तरीके का कोई कंटेमिनेशन इसमें नहीं रहना चाहिए।